नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Yes Bank स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Yes Bank को लेकर के अगेन एंड अगेन काफी क्वेरी आ रहा है, लेकिन मेरा एक ही बात है कि जब तक मिनिमम 27 को ब्रेकआउट नहीं करे, लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट करने से बचना चाहिए। और वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ मैं Yes Bank के रिसेंट के अपडेट को देखूं तो बहुत पुराना अपडेट है, रिसेंट में कुछ ऐसा बड़ा अपडेट दिखा ही नहीं है। और अगर इसके न्यूज को भी देखेंगे तो कॉमनली खबर ही दिख रहा है। यहाँ देखें तो डिलीवरी तो ठीक ठाक है, but trend is still missing, वो काफी लंबे समय से मिसिंग है। अपडेट में यही पार्टनरशिप को लेकर के अगस्त वाला जो अपडेट था, यहाँ देखेंगे तो सिक्योरिटी इतना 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 जैसे ये जेसी फ्लावर के तरफ से एक खबर आई जहां कंपनी ने अपने बैड लोन को सेल करा था। यहाँ देखेंगे चौरासी करोड़ एक सिंगल ट्रस्ट से कंपनी को मिला है। इसको लेकर के एक अपडेट है 27 सितंबर का, कितना 84 करोड़। इसके अलावे वॉल्यूम काफी नॉमिनल ही दिख रहा है, 6 करोड़ बहुत बड़े वॉल्यूम नहीं है। यहाँ देखें कॉमनली वॉल्यूम ही है और टेक्निकल ट्रेंड तो निगेटिव दिख ही रहा है। यहाँ देखेंगे ये ट्रेंड कंटिन्यूअस एक निगेटिव टेरिटरी में दिख ही रहा है। ऐसे में मिनिमम जब तक 27 का ब्रेकआउट नहीं हो, बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट करने से बचेंगे, सावधानी बरतेंगे। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है तो ठीक है, लेकिन शॉर्ट टर्म में एवरेज आउट या फ्रेश बाइंग करने से बचना चाहिए।